यूपी में मेडिकल की पढ़ाई और उसको समगरता देगी, संपूनता देगी और पाठ्यक्रम से लेकर के परिच्छा तक इसमें एक सुत्रता होगी, एक रूपता होगी और स्वाभाविक एकात्म भाव होगा मेडिकल कॉलेज हो, डेंटल कॉलेज हो, परामेडिकल कॉलेज हो, नर्सिंग हो, चिकित्सा से जुड़े हर कोर्स, हर डिग्री को देख कर और इसी की देखरेक में ये विश्वा विद्याला है, इस सारी विवस्ताओं को विदाओं को आगे बढ़ाएगी सरकारी हो, अर्दसरकारी हो या नीजी मेडिकल समसान हो, सभी की एफिलेशन इसी युनिवर्सिटी से अब होने वाली है एक समान सैक्षणिक सत्र कैलेंडर लागू होगा, परिछाएं तय समय पर होगी, पारदर्सी तरीके से होगी, इस युनिवर्सिटी के बनने से, यूपी में, मेडिकल की पढ़ाय की क्वालिटी में, और भी सुधारार की तमाम योजनाओं को देखेंगे, तो वो इसी राज से गुजरती हैं, इसी मेप पर आगे बढ़ती हैं, साथियों, बिमारी पर होने वाले खर्च को बचाने का, सबसे आसान तरीका है, कि बिमार होने से ही बचा जाए, यही प्रिवेंटिव हेल्थ केर है, और इसके लिए जितना ज़्यादा, प्रमान में हम लोगों को जागुरुक करेंगे, जागुरुकता होगी, जितना ज़्यादा सामाने मानवे, इसे लेकर गंबीर होंगे, उतना ही उनमें इम्मिनिटी बढ़ेगी, शरीर स्वस्त होगा। स्वच्छ भारत, एक प्रकारच अगर प्रिवेंटिव हेल्थ केर का बड़ा अभियान है, तो योग भी प्रिवेंटिव हेल्थ केर के लिए जीरो कॉस हेल्थ केर है। उजवला योजना से, धूए से माताओं को मुक्ति दिलाना, ये भी प्रिवेंटिव हेल्थ केर का काम है, तो दूसरी तरफ, देश के हर नागरिक को फीट इंडिया मुव्मेंट का हिस्सा बना करके, उसको भी फीट रहने के लिए प्रेरिद करना। इसके साथ साथ आयुर्वेट को बढ़ावा देना, क्योंकि आजकल होलिस्टिक हिल्थ केर की मांग बढ़ती चली जा रही हैं, हर कोई साइड इफेक्ट से बचरा चाहता हैं, और उसमें आयुश, आयुर्वेट ये बहुत बड़ी भूमिक आदा कर सकते हैं। तो ऐसे हर पहल बिमारियों की रोक्ताम में अपना अहम योगदान दे रही हैं। प्रिवेंटिव हिल्थ केर के लिए हम जितना बल दें, उतना हिल्थ सेक्टर के लिए हमारी चिंताय कम होती जाती हैं। एक तरफ जहां इससे कम्मुनिकेबल डिसीज की रोक्ताम में बदद मिल रही हैं। वहीं दीसरी तरफ जीवन शैली के कारण जो बिमारी आती हैं, उन बिमारियों को दूर करने में भे ये कारगत साबिस हो रही है। पेल केरके दूसरे आयम यानि एफ़र्डिबिलिटी को बढ़ाना देने के लिए इसके लिए भी सरकार द्वारा कई एतिहासिक कदम उठाए गए है। आयुश्मान भारत के कारण देश के करीब सत्तर लाग गरीब मरीजों का मुप्त इलाज हो चुका है। ये आयुश्मान भारत योजना दुनिया की सबसे बड़ी योजना है। अमेरिका, कैनेडा और मेक्सिको उसकी टोटल जो जनसंग क्या है उससे जादा भारत में आयुश्मान के लाभारतियों की सुची। यूपी में दो दर्दन से जादा मेडिकल कॉलेज स्विक्रूत किये जा चुके हैं। जिसमें से अनेक या तो सुरू हो चुके हैं या फिर निर्मान की प्रक्रिया में हैं। साथियों, सरकार द्वारा महिलाओं और बच्चों के स्वात को बहतर बनाने के लिए मिशन मोड में राष्ट्रिय पोशन अभ्यान समयत अनेक नए कारकम चलाए जा रहे हैं। टीवी को भारत से वर्थ दो हजार पचीस तक पूरी तरह समाप्त करने के लिए भी राष्ट्रिय अभ्यान चल रहा है। देश के लोगों के स्वात को सुधारने में बिमारी पर होने वाले उनके खर्च को कम करने में ये चार आयाम बहुत महत्वपूर्ण भूमी का निभा रहे हैं। साथ्यों जन्स्वास्त के ख्षेत्र में हो रहे हैं। इस अभूत्पर्व काम का लाप यूपी में भी देखने को मिल रहा है। इस वर्ष एंसेफेलाइटिस इसके मामले में योगी जी और उनकी टीम ने और यूपी की जनता ने बहुत ही सरानिय काम किया है। और इसके लिए आप सब अभिनंदन के अधिकारी है। अंतराश्ट्य संग्रशनों ने बेही दुनिया की मान्य इंस्टिटूशन ने भी उत्तरप्रदेश की इस सफलता को सराह है उसकी प्रसमसा की है। स्वच्छता और स्वास्त सुविधाओं को गाउं गाउं तक छुलब कराने का जो अभियान यहां की सरकार ने चलाया है। वो यूपी के लोगों के जीवन को आसान बनाने की दिशा में बड़ा कदम है। अब हमारा ये भी प्रयास होना चाहिए कि राश्ट्रिय पोशन मिशन और मिशन इंद्रधनुस के काम को हम और तेज करें। ताकि आने वाले समय में यूपी का हर बच्चा सुरक्षित रहे, हर नागरेट स्वस्त रहे। साथियों, आज सुसासन दिवस पर ऐसे समय में, जब हम नए वर्ष और नए दसक में प्रवेश करने जा रहे हैं। तब हमें अटल जी की एक और बात अवश्य याद रखनी चाहिए। अटल जी कहते थे कि हर पीडी के भारत के प्रती में योगदान का मुल्यांकन दो बातों के आधार पर होगा। और ये दोनों मानदन हर नागरिक के लिए हैं। हम कोई भी काम करें दोनों मानदन को हमारे सामने रक्तर के करें। अटल जी ने हमें जो रास्ता दिखाया है, उन दो में पहला है। हमें जो बिरास्त में मिली कितनी समस्याओं को हमने सुल जाया है। ये पहला मानदन बिरास्त में समस्याओं आई हैं, आती हैं। लेकिन हमने जो विरास्त में मिली वो कितनी समस्याओं को सुल जाया है और दूसरा राष्ट के भावी विकास के लिए हमने अपने खुद के प्रयासों से इनिशेटिव से कितनी मजबूत नीव रखी है साथ में इन दोनों सवालों के आलोक में आज हम कह सकते हैं कि 2020 के साल में भारत अभूत पुर्व उपलब्दियों के साथ प्रवेश कर रहा है हमें विरासत में जो भी सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक समस्याएं और चनोतियां मिली उनके समाधान की निरंतर हम कोशिश कर रहे हैं देश और दुनिया से जुड़ी सबी प्रमुखबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को ज़ो दबाएं साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें